पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारोगे। आप दूसरों की मदद ज़रूर करो, पर अपने बिज़नेस के राज बताकर बिल्कुल भी नहीं। और जब आप ऐसा करते हो तो आप खुद अपने बिज़नेस के लिए दूसरे लोगों की रुकावट खड़ी कर देते हो। यही कारण होता है कि कोई भी दुकानदार आपको यह नहीं बताएगा कि वो माल कहाँ से लाता है और कहाँ से खरीदता है। दूसरी बात यह है कि धंधे में बड़ा नहीं, ज़्यादा कमाने का सोचो। अगर आप एक ग्राहक से ही बड़ा मुनाफा कमाने का सोचोगे तो धीरे धीरे आपके कस्टमर कम होते जाएँगे। पर आप बिल्कुल वाजिब और सही रेट पर अपने प्रोडक्ट बेचोगे तो इससे कस्टमर संतुष्ट रहता है, जिससे आप हमेशा उस कस्टमर से मुनाफा कमा सकते हो। इसलिए तो यह माना जाता है कि सिंधी लोग चवन्नी पर भी धंधा कर लेते हैं। यह मत देखो कि फ़ायदा किस रास्ते से आ रहा है। धंधे में मतलब फ़ायदे से होता है। बस ये याद रखना है कि आप ग्राहक को धोखा नहीं दे रहे हो, क्योंकि अगर ग्राहक को आपकी चीटिंग को समझ गया तो उसका नुकसान भी आपको ही उठाना पड़ेगा। फ़ायदा कमाने के कई तरीके होते हैं। मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ, जो कि मैंने भी किसी और से सुना है, और यह बात बहुत पुरानी है, जब शक्कर सत्रह रुपये किलो हुआ करती थी। तब एक सिंधी व्यापारी के यहाँ पर एक आदमी काम करता था। एक दिन उस सिंधी व्यापारी ने फ़ोन किया और किसी से 1500 क्विंटल के हिसाब से 1000 बोरी शक्कर खरीद ली और उसके बाद उन्होंने फिर से किसी को फ़ोन किया और किसी को 100 बोरी और किसी को 200 बोरी करके पूरी 1000 बोरी शक्कर 1500 क्विंटल के दाम में ही बेच दी। तब वो आदमी जो उस सिंधी व्यापारी के यहाँ पर काम करता था, वो कंफ्यूज हो गया और पूछ बैठा कि आपने 1500 के हिसाब से शक्कर खरीद कर 1500 के भाव में शक्कर बेच दी, इससे आपका क्या फ़ायदा हुआ? आप जैसा सिंधी व्यापारी बिना किसी फ़ायदे के कोई काम नहीं करेगा, इतना तो मैं समझता हूँ। तब उस सिंधी व्यापारी ने उसकी बातों को हँसी में टाल दिया, पर जब भी मौका मिलता वो व्यक्ति उससे वही सवाल पूछता। फिर एक दिन उन्होंने बताया कि आखिर उस दिन उन्होंने क्या किया था। उन्होंने बताया कि मैंने 1500 क्विंटल में शक्कर खरीदने के बाद उतने में ही बेच दी थी, पर मैं शक्कर की बोरी का ढाई रुपया अलग से चार्ज करता था और व्यापारी वो पैसा दे भी देते थे और मुझे माल के साथ बोरी फ्री में मिलती है और सामान को भी मेरे पास नहीं उतरवाता था, सीधे उन्हीं की दुकान पर उतरवा देता था, जिससे हमारे का खर्चा भी बच जाता था और मेरे गोदाम का भी कोई खर्च नहीं आता है। इस तरीके से मैंने एक हज़ार बोरी पर पच्चीस सौ रुपये कमा लिए, वो भी बिना किसी खर्चे और मेहनत के। बिजनेस में एक बड़ा रुपया कमाना मुश्किल है, पर आठ चवन्नी कमाना आसान है। आप कोशिश करो कि अपने धंधे से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लेने की, पर अपने खर्च कम करो। जैसे उस सिंधी व्यापारी ने शक्कर अपने गोदाम में नहीं उतार कर सीधे उन दुकानदारों के पास उतरवा दी। आप तरीके सोचो, आपको खर्च कम करने के तरीके मिल जाएँगे। जब भी आप धंधा करो तब आप अपने घमंड को बीच में मत आने दो। अगर आप अपने घमंड को धंधे के बीच में लाओगे तो आप कभी सफल नहीं।